हेलो दोस्तों, आज हम आपको ऐसी चार सीख के बारे में बताने वाले हैं जिनकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ऊंचाई तक जा सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। दोस्तों, देखा जाए तो जितने भी सफल इंसान हैं उनके व्यक्तित्व को अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा कि उनमें कुछ ऐसी आदतें होती हैं जो उन्हें औरों से ज़्यादा सफल बनाती हैं। ऐसे में दोस्तों, कुछ ऐसी सीख होती हैं जिनके बारे में अगर आप जान जाएं तो फिर आपको अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए और अच्छा मुकाम हासिल करने के लिए सीख लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि सीख ही एक इंसान को ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए मदद करती है और सही सीख के बिना ज़िंदगी में कोई मुकाम हासिल करना नामुमकिन है। तो दोस्तों, अगर आप काफ़ी समय से कोशिश करने के बाद भी अपनी ज़िंदगी को नहीं बदल पा रहे हैं और अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम आपको इस वीडियो में ज़िंदगी से जुड़ी कुछ अहम सीख के बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में। नंबर वन, शुरुआत करने का हौसला रखें। दोस्तों, आपने सुना ही होगा कि काम शुरू करने से ही आधा काम खत्म हो जाता है। अक्सर हम किसी नए काम को शुरू करने में ही डरते रहते हैं और सोचते रहते हैं कि पता नहीं हम सफल होंगे या नहीं होंगे। इस असफलता या किसी हार के डर से किसी काम को शुरू ही ना करना, शुरू ही ना करने से तो आप कभी भी सफल नहीं बन पाएंगे। इसलिए आप सफल और असफल तब होंगे जब आप काम शुरू करेंगे। हमेशा शुरुआत करने का हौसला रखें और शुरुआत करने से ना डरें। सोचिए ज़रा, माइक्रोसॉफ्ट के मालिक मिस्टर बिल गेट्स यदि माइक्रोसॉफ्ट की शुरुआत ही नहीं करते तो क्या आज सफलता की ऊंचाइयों पर बैठे होते? नहीं ना। इसीलिए सबसे पहले काम की तरफ अपना कदम बढ़ाना और इसकी शुरुआत करना बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ ही हमेशा खुद से प्यार करें और खुद से प्यार करने की आदत सब में होनी चाहिए। हम सबको अपने बारे में सोचना चाहिए और खुद को खुश रखना चाहिए। जो व्यक्ति अपनी खुशी के लिए कुछ नहीं करता वह दूसरों की खुशी के लिए क्या कर पाएगा। और ऐसा कहा भी जाता है कि हम दूसरों को वही देते हैं जो हमारे खुद के पास होता है। तो अगर हमें दूसरों को खुश रखना है तो सबसे पहले हमें खुद को खुश रखने की ज़रूरत है। दूसरों को प्यार देना है तो सबसे पहले खुद को प्यार करने की ज़रूरत है। इसलिए हमें अपने अंदर से गुस्सा, जलन, नफरत जैसी सारी बुरी भावनाएं हटा देनी चाहिए, क्योंकि ये सारी फीलिंग्स अंदर से इंसान को ख़त्म कर देती हैं। इसके साथ ही ईश्वर की बनाई हुई सभी रचनाओं के प्रति अपने दिल से प्यार रखना चाहिए, तभी हम सबको प्यार और खुशी बांट सकते हैं और ख़ुद को भी खुश रख सकते हैं। और जब हम खुश होंगे तो हमारे सारे काम भी अच्छे से पूरे होंगे और सफलता के ज़्यादा मौके भी मिलेंगे। इसलिए हमेशा काम की शुरुआत जल्द से जल्द करें और अपने समय का अच्छे से इस्तेमाल करें, तभी आप ज़िंदगी में सफल हो पाएंगे। नंबर टू, मेहनत को आदत बनाएं। दोस्तों, मेहनत करने की भी आदत बहुत ज़रूरी है। मेहनत का कोई शॉर्टकट नहीं है। हो सकता है कि कई बार बिना मेहनत के भी आपको सफलता मिल जाए, लेकिन वो सफलता परमानेंट नहीं होगी। लेकिन लगातार मेहनत करने वाले इंसान को सफलता ज़रूर मिलती है। हो सकता है सफलता मिलने में कुछ देर ज़रूर लग जाए, पर मिलती ज़रूर है। इसलिए समय बर्बाद करने से बचें। हर किसी के पास 24 घंटे ही होते हैं जिनमें वह अपने काम को कर सकता है। ना किसी के पास 24 घंटे से ज़्यादा वक्त होता है और ना किसी के पास 24 घंटे से कम।
लेकिन कुछ लोग हमेशा समय की कमी का रोना रोते हैं और किसी भी काम को समय से नहीं करते। ऐसे लोग कभी भी सफल नहीं हो सकते, क्योंकि इनके पास बर्बाद करने के लिए समय होता है, पर कार्य करने के लिए नहीं। ये हम कह सकते हैं कि ये लोग मेहनत से बचने का बहाना ढूंढते हैं, जबकि इसके विपरीत कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कभी भी इस मेहनत के बहानों का इस्तेमाल नहीं करते और हमेशा काम करने के लिए तैयार रहते हैं। और ऐसे में हम कह सकते हैं कि वे अपना वक्त फालतू चीज़ों में बर्बाद नहीं करते। इसलिए ज़रूरी है कि हम अपना एक शेड्यूल बनाएं और उसका सख्ती से पालन भी करें। इसके लिए रोज़ाना सुबह जल्दी भी उठें, क्योंकि सुबह जल्दी उठने की आदत एक ऐसी आदत है जो आपके पूरे दिन के रूटीन को तय करती है। अगर आप सुबह अपने रेगुलर टाइम से कुछ वक्त पहले उठें तो आप आसानी से अपने पूरे दिन के कामों को समय से पूरा कर पाएंगे, और अगर आप जल्दी नहीं उठते हैं तो आपका कोई भी काम अपने समय पर पूरा नहीं हो पाएगा। और जब आपका काम समय से नहीं होगा तो आप एक प्रकार की निराशा का शिकार हो जाएंगे, जिससे आपका पूरा दिन उत्साह भरा नहीं रह पाएगा। इसलिए इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि रोज़ सुबह जल्दी उठें और अपने समय का अच्छे से इस्तेमाल करें और मेहनत करते जाएं और हार ना मानें। ऐसा करने से आप कामयाबी के और नज़दीक आएंगे। नंबर थ्री, सीखने में कमी ना रखें। दोस्तों, सीखने में कभी कंजूसी ना करें। ज़रूरी नहीं कि आप सिर्फ अपने टीचर से ही सीखें। ज़िंदगी बहुत कुछ सिखाती है। आप अपने संपर्क में आने वाले हर इंसान से कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। और सीखने की आदत इसलिए सबसे ज़रूरी है क्योंकि जो व्यक्ति सीखने के लिए तत्पर होगा वो व्यक्ति किसी भी प्रकार के घमंड से दूर होगा, क्योंकि सीखने वाला व्यक्ति कभी भी अपने आप को सबसे ऊपर नहीं मानता और उसे दूसरों की अहमियत मालूम होती है। इसके अलावा सीखने की ये आदत व्यक्ति के व्यक्तित्व निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, क्योंकि लर्निंग से ज्ञान बढ़ता है और ज्ञान व्यक्ति के आत्मविश्वास को बढ़ाता है। इसके साथ ही आप अपने आप को समय-समय पर अपडेट भी करते जाएं, क्योंकि टेक्नोलॉजी के ज़माने में अपने आप को अपडेट रखना भी कामयाब होने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो अपने आप को देश दुनिया में होने वाली घटनाओं से अपडेट रखें। अगर आपको किसी भी घटना के बारे में अच्छे से जानकारी होगी तो आप बहुत ही आत्मविश्वास के साथ अपने विचार दूसरों के सामने रख पाएंगे और ये आत्मविश्वास आपके व्यक्तित्व को एक अलग ही निखार देगा। इसलिए दोस्तों, हमेशा कुछ नया सीखने के लिए तैयार रहें और अपना आत्मविश्वास बनाए रखें। नंबर फोर, स्वाभिमानी बने, अभिमानी नहीं। दोस्तों, स्वाभिमान से जिएं लेकिन अभिमान से दूर रहें। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप सब जानते ही हैं कि जिसने अभिमान किया उसका पतन ज़रूर हुआ है। आपके मन में पैदा हुआ घमंड आपकी सोचने समझने की शक्ति को ख़त्म कर देता है, जिसके कारण आप किसी भी काम के परिणामों की सही तरह से जांच नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से आप अपने आसपास फैले हुए अवसरों और मुश्किलों को पहचान भी नहीं पाते। इसके अलावा एक अच्छे व्यक्ति के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वो हर व्यक्ति को इज्जत दे, चाहे व्यक्ति आपसे छोटा हो चाहे वो बड़ा, क्योंकि देखा जाता है कि बड़े या सीनियर व्यक्ति की तो हर कोई रिस्पेक्ट करता है, लेकिन बात तो तब है जब आप अपने से छोटे लोगों की भी उतनी ही इज्जत और उतना ही सम्मान दें जितना आप बड़ों को देते हैं, क्योंकि इज्जत की ख्वाहिश हर किसी को होती है। हर कोई चाहता है कि उसे रिस्पेक्ट से कि उससे रिस्पेक्ट से बात की जाए और ये भी तय है कि अगर आप किसी को रिस्पेक्ट देते हैं तो सामने वाला व्यक्ति भी आपकी रिस्पेक्ट करेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको इज्जत लोग आपको इज्जत दें तो उसके लिए सबसे पहले आपको लोगों को इज्जत देनी होगी। इसके साथ ही दोस्तों, आप हमेशा सकारात्मक सोच बनाए रखें, यानी कि हमेशा अपने अंदर सकारात्मक विचार रखें। हर किसी की ज़िंदगी में अच्छी और बुरी दोनों बातें होती रहती हैं, इसलिए बुरी बातों के बारे में ज़्यादा ना सोचते हुए हमेशा हमेशा अच्छी चीज़ों हमेशा अच्छी चीज़ों के बारे में सोचें। आपके पास क्या नहीं है इसके बारे में सोचने के बजाय इसके बारे में सोचें जो आपके पास है और दूसरों के पास नहीं। जब भी आप किसी से मिलें, उसके अंदर छिपे अवगुणों के बजाय उसके अंदर छिपे गुणों की बात करें, मतलब कमियों की बजाय अच्छाइयों को देखने का प्रयास करें और कोशिश करें कि आप भी उन अच्छाइयों पर अमल करें। सकारात्मक सोच रखने मात्र से ही आपके जीवन की आधी परेशानियां अपने आप ही दूर हो जाती हैं। इसलिए ध्यान रखें कि हमेशा सकारात्मक सोच बनाए रखें दोस्तों, और हमेशा सबसे अच्छा व्यवहार करें। बिल्कुल भी अभिमान की भावना अपने अंदर ना रखें, तभी आप जिंदगी में एक कामयाब इंसान बन पाएंगे। तो दोस्तों, यह है कुछ ऐसी अहम सीख जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकती हैं और जिसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आप इन सभी बातों को ज़रूर ध्यान में रखेंगे और साथ ही हमें अपने एक्सपीरियंस कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा और आप ऐसी और भी एंटरटेनिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल AP dubey को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़े सभी अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।